हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे पायरिला परप्यूसिला के लाइफ साइकिल के बारे में। इसे हम गन्ने का लीफ हॉपर भी बोलते हैं, leaf hopper of sugarcane. ये आपके BSc third year zoology का first semester applied and economic zoology के अंदर second unit vector and pest के अंदर आपको पढ़ाया जाता है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको leaf hopper of sugarcane के बारे में हिंदी में डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ। दोस्तों, यदि आप हिंदी में कॉन्सेप्ट को समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं इसके डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, यानी कि कहाँ कहाँ पर वितरण है इसका, कहाँ कहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन है। तो गन्ने का लीफ हॉपर पूरे इंडिया में पाया जाता है, समस्त भारत में पाया जाता है और यह उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के अंदर गन्ने की फसल को अत्यधिक हानि पहुंचाता है। उत्तर प्रदेश में स्पेशली मेरठ, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर जिलों में सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। यहाँ पर इसकी एक्टिव फॉर्म पाई जाती है। यद्यपि पायरिला गन्ने का एक प्रमुख पीड़क होता है, लेकिन किंतु ये जो है मक्का में भी, गेहूँ में भी, जौ, बाजरा, ओट्स के साथ साथ भिंडी, करेला, फूल गोभी आदि जो भी हमारे लिए इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की जो क्रॉप्स होती हैं उनको भी ये हार्मफुल एक्टिविटी यानी कि हानि पहुंचाता है। तो अभी आज हम इसके बारे में काफ़ी डिटेल में पढ़ेंगे, इसको हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, इसको हम कैसे रोक सकते हैं, इसको हम कैसे किल कर सकते हैं, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। ये इसकी लाइफ साइकिल का डायग्राम है। अगर आपसे बीएससी में साढ़े सात नंबर या दस नंबर में लॉन्ग क्वेश्चन में एक्सप्लेन करने के लिए आ जाए तो ये डायग्राम आप डेफिनेटली बनाएँ, जिसमें आप देख रहे हैं ये इसका निम्फ है और ये इसकी एडल्ट फॉर्म है। एडल्ट फॉर्म का डायग्राम आप देख सकते हैं, ये इसका एग्स है और फिर उसके बाद एग्स के अंदर जैसे ही इसमें हैचिंग होगी ये जो है निम्फ में कन्वर्ट हो जाता है और निम्फ से ही एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये है इसकी लाइफ साइकिल। चलिए डिस्कस करते हैं इसकी मॉर्फोलॉजी के बारे में। सबसे पहले मॉर्फोलॉजी में हम देखते हैं कि इसकी बॉडी स्ट्रक्चर क्या है। तो देखिए, वयस्क जो कीट होता है वो पीले से रंग का एक अत्यधिक सक्रिय होता है, एक्टिव होता है और यह लगभग 8 से 10 मिलीमीटर लंबा होता है। यानी इसके एडल्ट के बारे में बात हो रही है। ये जो एडल्ट का डायग्राम आप देख सकते हैं इसी के बारे में बात हो रही है। शीर्ष आगे की ओर तुंड के रूप में निकला रहता है, जिस पर एक लाल रंग के दो स्पष्ट नेत्र दिखाई देते हैं। इसमें जो है यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये रेड कलर के दो आइज दिखाई देते हैं, बिल्कुल क्लियर आइज दिखाई देते हैं। एक जोड़ी गुद प्रवर्ध कीट को ऊपर से नीचे गति करने में सहायता करता है, यानी मूवमेंट करने में हेल्प करता है। पायरिला जो होता है वो पूरे वर्ष जनन करता है, पूरे पूरे साल ये रिप्रोडक्शन करता है और ग्रीष्मकाल में अप्रैल व मई के महीने में मादा जो होती है वो पत्तियों की निचली सतह पर, लीफ के लोअर सरफेस पर ग्रुप्स के अंदर में लगभग 300 से 500 अंडे निक्षेपित करती है और यह शीत ऋतु में अक्टूबर से नवंबर के महीने में पर्ण आच्छद के अंदर अंडे निक्षेपित करती है। यानी कि दोस्तों ये जो है अंडे कहाँ पर निक्षेपित करती है, एक तो पर्ण आच्छद के अंदर और एक जो है लीफ के लोअर सरफेस पर। गर्मी के मौसम में ये लगभग साइज सात से बाईस दिनों में अंडे से निम्फ बाहर निकल आते हैं, किंतु सर्दी के दिनों में अंडों का स्फुटन काफ़ी मतलब बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, विलंब होता है, उसके बाद ही अंडे का स्फुटन होता है, यानी कि अंडा जो है फूटता है या हैचिंग आप कह सकते हैं।
अंडों से निकले जो निम्फ होते हैं वो सफ़ेद से रंग के होते हैं तथा इसमें एक जोड़ी एनल टफ्ट होते हैं। निम्फ पत्तियों से रस चूस करके उसमें वृद्धि करते हैं। पाँच बार इसमें मोल्टिंग करने के बाद गर्मियों के दिनों में लगभग छः से आठ सप्ताह में और शीत ऋतु में लगभग चार महीने में इमेगो के रूप में रूपांतरित हो जाते हैं। उसके बाद वयस्क जो होता है, एडल्ट होता है, एडल्ट कीट का जीवन काल लगभग पाँच से आठ सप्ताह का होता है। पूरे वर्ष में पायरिला की लगभग चार पीढ़ियों को देखा गया है। प्रथम, द्वितीय, तृतीय व चौथी, यानी कि लगभग चार पीढ़ियों में अंड निक्षेपण क्रम से अप्रैल, जून, अगस्त व नवंबर के महीने में होता है। ये इसके अंडे के निक्षेपण के बारे में बात की गई है। डैमेज, यानी कि ये जो है क्या डैमेज करते हैं, क्या नुकसान पहुंचाते हैं। इसका जो निम्फ होता है और एडल्ट होता है, गन्ने की जो मासल पत्तियों का रस चूसते हैं, यानी कि निम्फ भी और एडल्ट भी, ये दोनों के दोनों जो गन्ने की मासल पत्तियाँ जो लीफ होती हैं उनको उनका रस चूसते हैं और इसके फलस्वरूप पत्तियाँ पीली पड़कर सूख जाती हैं। अब ये मीठा व चिपचिपा पदार्थ स्रावित करते हैं जिसे हम बोलते हैं सनड्यू। इस पर हानिकारक कवक काले मोल्ड के रूप में दिखाई देते हैं। इस पे जो है हार्मफुल जो फंजाई होते हैं वो काले मोल्ड के रूप में वृद्धि करते हैं और इसके फलस्वरूप प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का दमन होता है। फोटोसिंथेसिस की जो रिएक्शन है वो धीरे धीरे उसका दमन होता है और शर्करा कम पड़ जाती है। इसमें जो है शर्करा की जो मात्रा है, अमाउंट है, वो बहुत ही कम निर्मित होती है और इस प्रकार 35% कम शर्करा का निर्माण होता है, यानी शुगर का। फाइनली दोस्तों डिस्कस करते हैं इसके प्रिवेंशन एंड कंट्रोल के बारे में, यानी कि इसको कैसे रोकथाम व नियंत्रित किया जा सकता है। तो जितने भी अंडों के जो समूह है उनको एकत्रित करके जला देना चाहिए, उन सभी को इकट्ठा करके जला देना चाहिए और उन पर फिनाइल का स्प्रे करना चाहिए। मिट्टी के अंदर समुचित नाइट्रोजन को बैलेंस होना चाहिए, यानी इसमें संतुलित नाइट्रोजन होने से यहाँ पर जो फसल होगी वो ज़्यादा अच्छी तरह से ग्रो करेगी। इसके बाद जो रेटवोनिंग क्रॉप्स होती हैं उनको नहीं लगाना चाहिए। इसके बाद दोस्तों पायरिला रोधी किस्में, जो पायरिला रोधी जो वैरायटीज़ होती हैं जैसे कि C O three hundred sixty five, C O nine hundred fifty seven को ही बोना चाहिए। संक्रमित फसल जो इन्फेक्टेड क्रॉप्स होती है उन पर प्रति hectare forty kilo kilogram malathion dust तथा 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर सेविन डस्ट का प्रयोग करके पीड़क को नियंत्रित करने में काफ़ी सहायता मिलती है। इसके बाद दोस्तों 0.125 से 0.25 परसेंट एग्रोसिड पाउडर को लगभग 100 से 250 लीटर पानी में घोल करके इसको स्प्रे करना चाहिए। नंबर सेवन पॉइंट फसल में 0.25 से 0.30 35 लीटर एंड्रीन या या फिर गामा बीएससी को 10 लीटर मिट्टी के तेल में घोलकर स्प्रे करना चाहिए। इससे पेस्ट को काफ़ी सीमा तक नियंत्रित किया जा सकता है। तो ये है prevention and control. Next video के अंदर हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट टॉपिक, जो कि आप देख सकते हैं वेक्टर एंड पेस्ट के अंदर रेट्स, टर्माइट्स एंड मॉस्किटोज। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम रेट्स को कवर करेंगे। Thank you so much watching this video.